How to fix Vivo Y19 Won't Connect to WiFi problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि वीवो के जो फ़ोन है उसमें आप वाईफाई कनेक्ट नहीं करवा पा रहे तो कैसे करके आप जो है प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं और वाईफाई जो कनेक्ट नहीं हो रहा है क्या-क्या यहाँ पर हो सकते हैं इसके प्रॉब्लम हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी सारे जो बातें हैं वो जानना होगा कि वाईफाई जो है क्यों कनेक्ट नहीं हो रहा है। ठीक है, कनेक्ट नहीं हो रहा है तो आपके फ़ोन पे क्या सॉल्यूशन करना होगा और क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं, आपके फ़ोन से प्रॉब्लम आ रहा है क्या दूसरे फ़ोन से प्रॉब्लम आ रहा है। ठीक है, तो आपको ये सब जानना होगा तब जाके ये प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आप ध्यान से वीडियो को देखें और सभी जो सॉल्यूशन है उसको अच्छे से एक बार देख के और अच्छे से सुन भी लीजिएगा। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, मेक श्योर कि आप जाके चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ दोस्तों bell icon को क्लिक कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट जो है वो मिलते रहे। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहली बात तो आपका जो वाईफाई वो कनेक्ट क्यों नहीं हो रहा है। ठीक है, तो कनेक्ट नहीं हो रहा है दोस्तों, उसके लिए आपको आपकी जो फ़ोन है उसमें सॉल्व करना होगा। और दोस्तों कभी-कभी क्या हो जाता है, हॉटस्पॉट के थ्रू से भी प्रॉब्लम आ जाते हैं। ठीक है, हॉटस्पॉट से कैसे प्रॉब्लम आते हैं, उस फ़ोन पे प्रॉब्लम होते हैं तभी आपका जो वाईफाई वो कनेक्ट नहीं हो पाते। ठीक है, तो चलिए हम पहले यहाँ जो वाईफाई कनेक्ट नहीं हो रहा है उस डिवाइस में प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम उस डिवाइस के बारे में बात करते हैं जिससे आप हॉटस्पॉट ले रहे हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको लेके जाता हूँ अपने सेटिंग के अंदर पे। सेटिंग पर जाके वाईफाई को ओपन करें और वाईफाई ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑन कर देना है ताकि आपका एडवांस सेटिंग यहाँ पर शो कर जाए। एडवांस सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको ये दो ऑप्शन जो है इनेबल करना होगा। ठीक है, तो ये दो ऑप्शन जो है इनेबल कर लीजिए, connect network notification and scanning always available. ये करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर रिफ्रेश कर दीजिए एक दो बार। उसके बाद दोस्तों नेटवर्क को एक बार कनेक्ट करके देखिए। ठीक है, नेटवर्क जैसे ही कनेक्ट करेंगे तो आपका जो नेटवर्क है वो कनेक्ट हो जाएगा इसके थ्रू। लेकिन दोस्तों कभी-कभी ऐसा डायरेक्टली कनेक्ट नहीं हो पाते। सबसे पहले आप जाके वो सेटिंग को इनेबल करें। ठीक है, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके दोस्तों यहाँ पर आप सिस्टम मैनेजमेंट पर आ जाइए। लेकिन दोस्तों आप जब उस सेटिंग को इनेबल करते हैं तो एक बार दोबारा से कनेक्ट करने की कोशिश ज़रूर कीजिए। काम करते हैं तो ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, लेकिन सेम प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप जाइए सिस्टम मैनेजमेंट पर, स्क्रॉल डाउन करें, बैकअप एंड रीसेट पर जाए और यहाँ पे आप देख सकते हैं रीसेट नेटवर्क सेटिंग, उसमें क्लिक करके दोस्तों आपको यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है नीचे रीसेट सेटिंग, उसमें क्लिक करना है। उसके बाद आपको फ़ोन का जो पासवर्ड है वो दे देना है। तो वो सब देने के बाद दोस्तों आपको रीसेट कर देना है अपना सेट नेटवर्क सेटिंग को, ठीक है। यहाँ पर आपको रेड में लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा रीसेट सेटिंग, उसमें क्लिक करके आपको डायरेक्टली रीसेट कर देना है अपना नेटवर्क सेटिंग को और आपका जो वाईफाई का प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन ये करने के बाद दोस्तों आपका जो सेटिंग है उसको जाके एक बार दोबारा से रीचेक ज़रूर करें, ठीक है। एडवांस में जाके दोस्तों आप ये जो सेटिंग है उनको ज़रूर चेक करें। उसके बाद दोस्तों मैक एड्रेस आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, मैक एड्रेस, आईपी एड्रेस, तो ये सब दोस्तों आपका जो सेटिंग्स वगैरह है वो सही तरीके से होना चाहिए। तो दोस्तों ये सब करने के बाद आपका जो वाईफाई का इशू है वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे हमने नेटवर्क सेटिंग को रीसेट किया है, यानी कि वाईफाई सेटिंग को हमने रीसेट कर दिया है, ठीक है। उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। बाय एनी चांस आपको दोबारा से प्रॉब्लम आते हैं, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें, ठीक है। मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। यहाँ पर मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने से दोस्तों इस तरह का जो इश्यूज होते हैं वो चले जाते हैं और प्रॉब्लम आपका सॉल्व भी हो जाते हैं, ठीक है। तो आप ये करके देख सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट करोगे तो भी आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। बैकअप एंड रीसेट पर जाके इरेज ऑल डेटा करके आप फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब दोस्तों वाईफाई को फिक्स करने का तरीका है। आपको जितना आता है, जितना आप कर सकते हो वो सॉल्यूशन को करके देखिए, प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको ऑलरेडी बहुत सॉल्यूशन दे दिया है, ठीक है। बाय एनी चांस कोई प्रॉब्लम आते हैं तो आप हमें comment सेक्शन पर comment करके बताइए, या तो फिर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर हो गया आपका वाईफाई का सॉल्यूशन, लेकिन ये जो प्रॉब्लम है कभी-कभी हॉटस्पॉट डिवाइस से भी आते हैं। तो हॉटस्पॉट डिवाइस में दोस्तों आपको ये चेक करना है, उनके डिवाइस में जाइए और यहाँ पर दोस्तों पर्सनल हॉटस्पॉट को ओपन कीजिए। उसके बाद दोस्तों उनका जो डेटा लिमिट वगैरह का सेटिंग्स है उनको चेक कीजिए। अनलिमिटेड पर ये सेट होना चाहिए, ठीक है। कोई भी डेटा लिमिट सेट नहीं होना चाहिए हॉटस्पॉट में। और उनका जो यहाँ पर दोस्तों हॉटस्पॉट कॉन्फ़िगरेशन है इसको ऑफ कर दें। सिक्योरिटी पर क्या करना है आपको, सिक्योरिटी पर क्लिक करके नॉन कर देना है, ठीक है। नॉन करने के बाद दोस्तों दोनों डिवाइस को रिस्टार्ट करिए, दोनों डिवाइस, ठीक है। हॉटस्पॉट का जो फ़ोन है उसको भी रिस्टार्ट कीजिए और आपका जो वाईफाई का फ़ोन है उसको भी आप रिस्टार्ट कीजिए। तो दोनों फ़ोन को रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपको एक बार दोबारा से बिना पासवर्ड के कनेक्ट करके देखना है, कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
तो आप दोस्तों सिंपली इसको यहाँ पर ट्राई कीजिए और इससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो बस दोस्तों इस तरीके से आपको जो है एक बार ट्राई करके देख लेना है, उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो बस दोस्तों यही था आपका वाईफाई का सॉल्यूशन। इसके बाद दोस्तों आपका जो वाईफाई का इशू है फिक्स हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.